नमस्कार दोस्तों, domestic care चैनल पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम दही के बारे में जानेंगे कि हमें किस समय दही खानी चाहिए, किस मौसम में खानी चाहिए, इसकी तासीर कैसी होती है। किसी किसी को नमक वाली दही पसंद होती है तो किसी किसी को मीठी दही। हम यह भी जानेंगे कि किन को नमक वाली दही खानी चाहिए और किन को चीनी वाली दही खानी चाहिए। तो इन सब बातों के बारे में हम जानेंगे। दही में लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया होते हैं। अगर हमारे शरीर में हानिकारक बैक्टीरिया पैदा होते हैं तो इन्हें भी ये खा जाते हैं, लेकिन अगर आप खाली पेट दही खाते हैं तो इससे ही आपको फ़ायदा होगा। अगर आप खाने के साथ दही खाते हैं तो इसके लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया आपके शरीर में पैदा होने वाले हानिकारक बैक्टीरिया को ख़त्म नहीं कर पाएंगे। खाने के साथ दही खाने से आपको एनर्जी तो बहुत ज़रूर मिलेगी। अब इसकी तासीर के बारे में भी जानते हैं। जब आप दही को जमाते हैं तो आप देखते हैं कि ये सॉलिड की तरह दिखती है, यानी इसमें छोटे छोटे पीस दिखते हैं। तो अगर आप ऐसे ही इसे खाते हैं तो इसकी तासीर गर्म होती है। इससे आपके शरीर में गर्मी बढ़ जाएगी, भूख लगनी भी बंद हो जाएगी। कई बार दही का पानी भी अलग सा रहता है तो आप इसे निकालें न, इसे चम्मच से फेंट कर खाएं। दही को फेंट कर खाने से इसकी तासीर ठंडी हो जाती है, फिर ये आपके शरीर में गर्मी नहीं करेगी। दही को आप गर्मी और सर्दी के मौसम में तो अच्छे से खाएं, लेकिन बरसात के मौसम में दही आपको नहीं खानी चाहिए, क्योंकि उस समय खांसी व बलगम की समस्या हो सकती है। अगर किसी को घुटनों का दर्द है तो वो बासी, खट्टी और फ्रिज में रखी हुई दही कभी न खाए। वो ताज़ी दही और छाछ ही खाए और उसमें एक चुटकी सौंठ ज़रूर डाल ले। अगर आप दही में नमक डालकर खाते हैं तो आप सेंधा नमक डालकर ही खाएं। दूसरे नमक डालने से इसकी गुणवत्ता कम हो जाती है। और अगर आप मीठी दही पसंद करते हैं तो आप शक्कर डालकर खाएं, इसमें चीनी न डालें या फिर आप देसी खांड डालें। अगर आपके शरीर में गर्मी ज़्यादा है, एसिडिटी है, खट्टी डकारें आती हैं या फिर लीवर में गर्मी है तो आप शक्कर डालकर दही खाएं। और अगर आपको गैस या बदहजमी है तो आप नमक, काली मिर्च डालकर ही खाएं।
अगर किसी को कफ की समस्या है तो वो कभी-कभार ही दही खाए, हर रोज़ नहीं। आप ध्यान रखें कि सूर्यास्त के बाद कभी भी दही न खाएं। स्वस्थ व्यक्ति को भी सूर्यास्त के बाद दही नहीं खानी चाहिए, क्योंकि इससे कुछ समय बाद आपको कई बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है, जैसे घुटनों का दर्द, कफ, एलर्जी आदि। दही का रायता बनाकर भी आप खा सकते हैं, लेकिन आप इसमें खीरा डालकर रायता कभी न बनाएं, क्योंकि ये हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स को पैदा करेगा। पकौड़ी वाली दही का रायता भी आप कभी-कभार ही बनाएं, हमेशा न बनाएं। तो दोस्तों, ये थे आज दही के बारे में कुछ पॉइंट। अगर आपको पसंद आए हों तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।